हेलो फ्रेंड, सौगत है आप सभी पर मेरे चैनल कामीनी ब्लॉग में आज मैं आप लोग को बताने जा रहे हूं गाजर का हल्वा यह मैंने लिया है एक किलो गाजर इसको मैंने छोटे-छोटे टुकडो में काट लिया है जाए अब हम लेगे एक कूकर जैसां डालेंगे हम एक चम्रट की एक चम्रट की उसके बासे की आचिसेगर हो गया है उसमें हम डालेंगे गाजर में पूरा गाजर अच्छे से डाल लेंगे गाजर को डालने के बाद हम चला लेंगे उसके बाद से इसको हम कम से कम पांस मिनट तक भूनेंगे खुब अच्छे से इसको आगे इसका पानी सब खतम हो जाए अब देखिए यह हमारा सूप गया है खुब अच्छे से थोड़ी देर और हम भूनेंगे इसको अब इसमें हम डालेंगे दूर यह मैंने लिया है आधा किलो दूर दूर को अच्छे से मिला के मिलान अच्छे से खुब अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिलाने के बाद इसको हम ढखकन से बंद कर देंगे उसके बाद लगाएंगे इसमें दो तीन सीटी अब सीटी लगाने के बाद देखिए यहारा इच्छे से पख गया है गाजर इसको अच्छे से मैस कर लेंगे खुब अच्छे से मैस करने के बार इसको सुखाएंगे खुब अच्छे से भून लेंगे इसको आप चाहें तो इसमें लाइची डाल दी और मेवा भी डाल दी लेकिन मेरे घर में कोई खाता नहीं है तो मैंने इसमें कुछ नहीं डाला है साधर बना रहे हूं अब इसमें मैं डालूंगे एक कप चीनी चीनी भी अच्छे से सुखा लेंगे देखिए हमारा काजर का हम वबन के तैयार है पीज अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब